हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel career Nirmaan में। दोस्तों, हम टारगेट 140 प्लस की सीरीज़ चला रहे हैं, जिसमें हम तीन टॉपिक कवर कर चुके हैं, रीजनिंग, हिंदी और जीके। ठीक है, आज हम इंग्लिश कवर करेंगे। इंग्लिश में किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं हम। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमारे पेपर में। तो मैंने इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करा है। फर्स्ट पार्ट में वोकैब और सेकंड पार्ट में बाकी सब है। ठीक है, देखिए सबसे पहले सिनोनिम, एंटोनिम। ठीक है, दूसरी चीज़ है idiom and phrases. One word substitution पूछा जाता है, स्पेलिंग पूछी जाती है। जैसे चार वर्ड दे देगा, पूछे कौन से में स्पेलिंग ठीक है या कौन से में स्पेलिंग गलत है, इस तरह से पूछ लेगा। उसके बाद एरर, सेंटेंस दे देगा पूरा, चार पार्ट बना देगा उसके, पूछेगा कौन से पार्ट में एरर है। एक होता है सेंटेंस अरेंजमेंट, चार सेंटेंस दे देगा, उल्टे सीधे ऊपर नीचे करके पूछेगा इसका अरेंजमेंट कैसे करेंगे हम। ठीक है, कोई भी स्टोरी दे देगा, चार लाइन में स्टोरी लिख देगा, पूछेगा इस स्टोरी को कैसे अरेंज करेंगे मीनिंगफुल बनाने के लिए। ठीक है, उसके बाद इम्प्रूवमेंट, कोई गलत सेंटेंस दे देगा या सही भी सेंटेंस दे देगा, चार ऑप्शन दे देगा, लास्ट ऑप्शन दे देगा नन ऑफ द अबव या, या सेंटेंसेस करेक्ट, इस तरह से देके पूछेगा। अगर इंप्रूवमेंट हो सकता है तो पहले तीन ऑप्शन में से चुन लीजिए, और अगर इंप्रूवमेंट नहीं हो सकता तो लास्ट ऑप्शन चुन लीजिए। ठीक है, उसके बाद fill in the blanks, fill in the blanks मतलब कोई भी जगह खाली छोड़ देगा, पूछ लेगा इसमें क्या आएगा, और चार ऑप्शन दे देगा, उसमें से जो सूटेबल लगे आप भर दीजिए उसमें। पांचवा था पैराग्राफ, ये पाँच नंबर का आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पाँच नंबर का इसे अच्छे से करेंगे। देखिए इंपॉर्टेंट चैप्टर्स क्या है आपके लिए, tense, verb, singular plural, degree of comparison, positive है, कंपैरेटिव है या सुपरलेटिव डिग्री है। ठीक है, हम पढ़ेंगे अच्छे से इस बारे में, कौन सी डिग्री कहाँ पे यूज़ होती है, ये ज़रूर पढ़ना है आपको। प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन जितने भी प्रीपोजिशन होते हैं उनका यूज़ कहाँ पे होते हैं वो पढ़ने हैं आपको। फ्रेजल वर्ब, कुछ इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब पढ़ लेनी है। ठीक है, आगे देखते हैं स्ट्रेटेजी क्या यूज़ करेंगे। देखो जब भी हम किसी चैप्टर को पढ़ेंगे ना, वैसे चैप्टर सारे पढ़ने हैं, ओवरव्यू सबका लेना है, लेकिन मेन चैप्टर्स हमारे यही हैं जो जिनसे क्वेश्चन जनरली पूछे जाते हैं इस पेपर में। Tense, verb, singular, plural, degree of comparison, preposition या फ्रेजल वर्ब। ठीक है, कैसे पढ़ेंगे, बेसिक स्ट्रक्चर पढ़नी है हमें, किसी भी चीज़ की कोई भी रूल दिया हुआ है उसकी बेसिक स्ट्रक्चर पढ़नी है। कैसे अंडरस्टैंड करेंगे उसे, एग्जाम्पल्स के थ्रू। एग्जाम्पल्स के थ्रू हम उन्हें समझेंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या है। उसके बाद प्रैक्टिस कैसे करनी है हमें, जैसे हमने स्ट्रक्चर सीख ली तो हम प्रैक्टिस कैसे करेंगे। देखिए प्लिंथ टू पैरामाउंट की एक बुक आती है नीतू सिंह की, वॉल्यूम वन, बस वॉल्यूम वन लेनी है हमें, और उसी में से चैप्टर वाइज पीछे जो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, पीछे एक्सरसाइज दी हुई है, वो हमें कवर करनी है, साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है। वॉल्यूम वन, प्लिंथ टू पैरामाउंट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं हमें वोकैब कहाँ से पढ़नी है। वोकैब यानी वन वर्ड, ईडियम फ्रेजेस। देखिए सिनोनिम एंटोनिम को ज़्यादा टाइम नहीं देंगे। एक बुक आती है word power made easy, Norman Lewis की, वो हम पढ़ेंगे। कैसे पढ़ना है वो, उसे सेशन वाइज कवर करना है। जैसा उस बुक में दिया हुआ है ना, उसे अपनी पेस से, नॉर्मल पेस से कवर करना है। जब तक आपका पेपर होगा तब तक आप कवर कर लेंगे उसे, ठीक है। उसके बाद ईडियम फ्रेज और स्पेलिंग और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के लिए Plinth to Paramount volume 1 sufficient है, प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। तो ये पढ़ना है वॉल्यूम 1, नॉर्मन लुइस की ये बुक पढ़नी है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। अगर फिर भी आपके पास टाइम बच जाता है या आपकी ये बुक आपने कवर कर ली वॉल्यूम 1 और आपके पास अगर अभी टाइम बचा हुआ है, पेपर दूर है अभी, तो एस पी बख्शी की एक बुक आती है, उससे आप वोकैब कवर कर सकते हैं अगर टाइम है आपके पास, ठीक है। उसके बाद आता है पैराग्राफ को कहाँ से करना है। देखो पैराग्राफ का कुछ नहीं है, पैराग्राफ को बस प्रैक्टिस से करा जा सकता है। कैसे करना है, पहले क्वेश्चन पढ़ो, जो भी पैराग्राफ दिया है क्वेश्चन पढ़ो, उसके बाद पैराग्राफ को पढ़ो। उससे क्या होगा, आपको आइडिया लग जाएगा कौन से क्वेश्चन का आंसर हमें देना है और कहाँ पे आंसर छुपा हुआ है। तो वो प्रैक्टिस से ही आएगा, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आपको इंप्रूवमेंट होगा इसमें। नेक्स्ट आता है सेंटेंस अरेंजमेंट। तो सेंटेंस अरेंजमेंट के दो तरीके होते हैं करने के, बाय ऑप्शंस, या तो ऑप्शंस के थ्रू कर लो कौन सा ऑप्शन सूटेबल है और कौन से ऑप्शन से सेंस हमें लग रही है कि ये सेंटेंस सही से रीअरेंज हो गया है। दूसरा तरीका होता है सेंटेंस के बीच में, सेंटेंस के जो पार्ट होते हैं उनके बीच में कनेक्शन बनाना। मान लीजिए दो कनेक्शन है, एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है और हमें पता है कि ये इस वाले से पहले आएगा, ठीक है, तो कनेक्शन बन जाएगा हमारा। और फिर हम ऑप्शन में देखेंगे किस ऑप्शन में सूटेबल बैठ रहा है। तो दो तरीके हैं, कनेक्शन बनाना और ऑप्शन के साथ करना। वो हम जब सीखेंगे, जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, वो मैं आपको सिखा दूंगा कैसे करना है, ठीक है। तो ये थी हमारी इंग्लिश की स्ट्रेटेजी, और इस तरह से ही कर लीजिए। अगर आप कोई अपनी स्ट्रेटेजी बनाना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं, पर बेसिक चीज़ें यही रहेंगी, हमें रटना नहीं है, बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ना है, प्रैक्टिस करना है जितनी ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें, एक ही रिसोर्स को फॉलो करना, ज़्यादा रिसोर्स पर नहीं भटकना है, और हमें ऐसे ही वन वर्ड ईडियम पढ़ने हैं। सिनोनिम एंटोनिम जो होंगे वो हम जब हम इस बुक को पढ़ लेंगे ना तो हम काफ़ी हद तक चीज़ों को समझ पाएंगे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही पढ़ लीजिए, इतने सफिशिएंट होंगे, इससे ज़्यादा भी पढ़ेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि कितना पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। ज़्यादा पढ़ेंगे तो दिमाग पे ओवरबर्डन होगा और जितना स्कोर कर पा रहे हैं वो भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अब हमारी इंग्लिश कवर हो चुके हैं, अब हम नेक्स्ट maths की वीडियो में कवर करेंगे, maths की प्लानिंग कैसे करनी है। उसके बाद हम आएंगे साइकोलॉजी पे, साइकोलॉजी कहाँ से पढ़नी है और किस तरह से कवर करनी है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।